तस्वीरे सुंद्रवणी के मुख्या चो की यहाँ पर कॉंग्रेस के कारे करता यहाँ पर जिला अध्यक्ष और कॉंग्रेस के वरिश नेता पूर मंत्री शवीर खान की अगवाई में यहाँ पर केंदर सरकार के जन विरोधी नीतियों के खिलाफ इस समय पर अधर्शन कर र इस समय एक वबे रैली के रूप में इस समय सुंद्रवणी के मुख्या चोक से गुजरते हुए इस समय सुंद्रवणी के तहसील कारेली की तरफ बढ़ रहे हैं और एक लिखित में मेमोरनम कांग्रेस की तरफ से तहसीलार सुंद्रवणी के माध्यम से राज्य सरकार को के इंडिनेशनल कॉंगरेस जिन्दाबाद के नारे यहां पर कॉंग्रेस के तमाम कारेकर्टा जहां पर लगा रहे ह। वो में इसे चाँ पर देश क्विलन करते हुए पर तमाम जो जन बिरोधी नीतियां जिसके अंदर जो माइनिंग के खिलाफ और रेट वजली के ओपर जो लग रहा माइनिंग टैक्स उसको भी माफ करने की यहां पर मांग कारेकरता यहां पर कर रहे हैं कांग्रेस के जो जो नेता कांग्रेस के बरिश नेता और मुख्या प्रवक्ता जमू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस के मुख्या प्रवक्ता रवेंदर शर्मा से हम बात करने का पर्यास करेंगे लगतार यहां पर जो एक आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं यहां पर इस समय तहसील कारेले में कॉंग्रिस के तमाम कारेकरता यहां पर एकत्रित हो चुके हैं और हाई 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 साथी सामने रहे और यहां से तर जो सारे लोग है फोटो में इनको लिखेंगे आज की इस परदर्शन तो सब्सक्राइब ठीक है आज का इस परदर्शन जो है यह जन जागरन अभ्यान जो देश भर में जहां वो कांगेस पार्टी के नितर्तम में स्एरा जो है वो देश में यह जागरन बनाया जा रहा है मोधी सरकार की जो डीटिया है क्याई वो किसान बिरोधी हो एंजवा भी रोधी आवाम विरोदी हो गरीब विरोदी हो और जमू कश्मीर विरोदी हो उनकी आम आज मुखालफ़त और मदमत करते हैं बहुत सी बाते हमने जो है वो आज के इस मेमेंडम में शामल की हैं जिसमें बहुत बड़े-बड़े वादे जो सरकार ने किये थे उन वादों के हम याद हैं और सबसे बड़ी बात है कि महंगाई जो चर्म सीमा पर है साथी नामने रहे वह महंगाई जो है उस पेपर टेक्सी टेक्स हैं जिसकी बएसे महंगाई है पैट्रों डीजल और गैस उसके ओपर आदा दाम से कच्छा तेल खरीते इतनी महंगाई पर तेल बेचा जा रह ही है उसके ओपर जमो कश्वीर में टॉल टक्स टॉल प्लाजा टॉल प्लाजा और यह वो सरकार है जिनने टॉल प्लाजा तोड़े थे और आज चार चार टॉल प्लाजा जमो में पांच माइच लगे हैं और इसी तरह से युवाव के लिए जैसे मैंने कहा पचास जार नो तुए है अभी जाएनी कितने की होईयत रखा कितने को मिली है तीन साल के बाद धाई साल से ज़्यादा हो गया कि पचास जार तीन मीने में फिर एक लाग प्राइवेट सेक्टर में नोक्रिया करोना की वैसे अर्थ अर्थिमंदी की वैसे खत्म हो गई नोट बंदी सी वै ती ठी आरी टी तुमाम जो स्कूल्स है उनको बंद करना यह रोजगार जो हैं वो भी खत्म करने का प्लान है हम यह कहते हैं कि इसको बंदा जाए इसी तरह से जो किसान है यहां पे खाद और बीज की बहुत तंगी है और मुझे शिकाई मिली है कि दो नंबर की जा घटिय लाइजर लोगों को किसान को कम से कम दिया जाए जो किसानों की MSP का जा बाकि डिमांडा उसका भरपूर हम समत्र करते हैं जो 700 किसान शैद हूए उनको मावजा भी दिया जाना चाहिए और करोना के अंदर जो लोग बारे गे बगए अक्सिजर बगार गैस के बगार साथ उनको भी सरकार कम से कम चार लाख मावजा दे यह हमारी मांग है जो इसके समत्र करते हैं आथ खड़ा करिए इस तरह से सारी कल्चर के लिए हमने ठंडा पनी में इंडस्टिल एस्टेट और आठ फैक्टरियों का मंजूरी कराई थी जहां पे सारी कल्चर खुप्रियों का ब सारा दोजार ठारा दिसंबर को वो कप्लीट होनी थी इसी तरह से वहां से मेंगा फिल्ट्रेशन प्लाट जो के तमाम बैनी गला बादावई डोग पन्यारी और कितना भी आसपास का इलाका था एनपूर तक उसको ठारा लाग गैलन पानी मिलता लेकर वो भी कही नजर नह चास बच्चे थे उस वक्त आज 900 बच्चा लेकर चार कबरों में वो चल रहा है जिस जहां मैंने खोला था उनके लिए कोई बिवस्था नहीं इतनी नायल सरकार है कई जगा पे कराईप की बिल्डिंग में कब से कम काले चलते हैं दस साल में आठ साल में इन से मैंने शुरू किया था और यहां कालेज और बिल्डिंग कठानु में बनी थी दोनों का संक्षिन त्रैसिक नाजमी थी लेकर वह स्टेडियम भी खत्म हो गया अब गाउं गाउं में प्लेफिल्ड अच्छी बात है लेकर एक स्पोर्स स्टेडियम भी यूट के लिए बना लगेगी करोन पेगी का उसमें डाक्टल लगेगे और दोगों के साथ खिल्वार किया जा रहा है अच्छिक्शन के साथ खिल्वार किया जा रहा है बच्चों का इसी तरह से हमने मांग की है कि जो डेली वेजर्स नीड वेस्ट कंट्रक्शल टेंपरेरी जितने भी बलाजम थे इन सब के लिए बीजेपी कहते थी हमें सरकार में आने दो आते ही पक्ते और आज उनको लेंड केस वालों को तरखारी मिलती जिन्होंने अपनी जमीने सरकार को दी आज उनको कहते हैं यह पि दी बिजनी चला रहा है वो पिहली सरकारों का पाप है बीस बीस पचीस पचीस साल से इसलिए हमने मांग की है कि जवाब दो हिसाब दो और अंगर बाड़ी हैं आशाबर करें दूसरे लोग हैं उनके साथ जो है वो किसका तो इसलिए लेंड पालिसी एक बहुत बड़ी द को शन्तुली से पहले काबस है स्टेट लेंड थोड़ी बहुत किसान और इस रिसने उसको बनाया उसको बचाया उसको जोता आज रख्तर में बैठकर अउनके गडावियं कार दी गी और बेदखल किया जा रहा है थो पास थोड़ी बहुत जगा थी आज मकान वाते हैं चा कार लेंड लास होम लास से लेके मार्जन स्माल फार्मर्स को बेदाखल कर रही है तीसरी बात फारस्ट राइट अक्ट लागू किया ट्राइबर्स के लिए अच्छी बात है लेकर जो दूसरे लोग कही स्टेट लेंड फास्ट लेंड पे हैं उनके लिए 1930 रखा है इसलिए उसे रिवी होना चाहिए उनको भी हदिकार दो अच्छी बात है कि एक कमिटी को जो स्टेट लेंड पे उस पे लोग बैठे हैं उन लोगों को खामखा तंग ना किया जाए इसी तरह से हमने पाड़ी का भी कहा के स्टी स्टाटस की भांग बहुत परानी है और हमने कही बा जाते हैं कि विकास के कारिये रुके हैं बड़े-बड़े दावे किये जाते हैं लेकर अपने कांशियसी का हालात जासुद्र बढ़ी के हालत आसपास आप देख लीजी जो 2014 पिछली जूपिया की सरकार में जो प्रजेक्ट मंदूर हुए जो प्रजेक्ट शुरू है जो क में आओ ग्रीबों पर टक्स माफ करो ग्रीबों को दुबाना माफ करो किसान को दुबाना माफ करो किसान मेंगाई से दो चार है रोजगार के सादर नहीं बेरोजगार को आपने तंग करके रखा है उसके लिए कोई सादर नहीं आपने पालिसी ऐसी बनाई है कि दस साल में हिंदोस्तान में यूटी बने के बाद सबसे टाप पे अगर का जमो कश्वीर आया है तो मेरे ख्याल से 22 प्रतिशत मेंगाई बड़ी है बाइस बेरदगारी बड़ी है और मैं सोईता हूं रिश्वत खौरी भी इससे देखते ही कुना बड़ी है दफ्तरों में क्यों बात सब्सक्राइब बड़ी मलाजमीन भी तंग है पांच साल से इन से ट्रांसफर कोई नहीं होता कोई ममलाजम कहीं घल जगा फसे और ट्रांसफर में टीचरों का हाल देखता हूं कों सी एडिस्टेशन है कि टेंटेटिव लिस्टों के बाद फिर दिकलती है फिर गर्नसल होत एक्सरस्पेर भी तंग तंग युवा भी तंग भी तंग रेट बजली वाला तंग ट्रेक्टर ट्राली वाला तंग ट्रकर ट्रिपर वाला तंग तो खुश कौन है सर्मादी और अडानी यह बात कह दीद है मोडी जी के दो जहाज 16,000 क्रोड के जो दुनिया में सर्फ अमरिका के राष्टपती के पास है और दूसरे हमारे परदान मंत्री जो जो ग्रीबों के बसीया है जो दस लाग का सूट पूर जिसको राउल गाजी ने कहा था उन्हें वह दो जाई दिये पूरा एर इंडिया का अफलीट थाना हजार क्रोड में बेए दिया यहां ग्रीबों की सरकार और यह मौदी जी सरकार हाई हाई जिसको आप फकीर कहते हैं मैं फकीर नहीं को और ही लकीर है इसलिए ग्रीब के साथ जल्म जोर जल्म की चक्की में सब लोग हिंदू मुस्लम से खितात को बाद रखेंगे इस देश की एक्ता का बल हिंदू मुस्लम एक्ता में है इसलिए सब साथियों को मैं कहूंगा कि यह जो इनकी शोशन वाली नीतियां है परचार है इनसे बज़ के विकास और पाजिटिव बात करके समाज के एक्ता और गठर की बात करके हमको आगे चलना है जो साथी जहां आए मैं डियेफ़ साब से कहूंगा कि वो इनका शुक्रिया करेंगे तो आप सुन रहे थे किस परकार कॉंगरेस के मुख्या प्रवक्तार रविंदर शर्मा इस समय कॉंगरेस की एक सरकार के खिलाब जन भी रोदी रैली को इस समय अब्रस कर रहे थे और एक मैमोरंडम लिखित में मेमरोन तैसिल लार सुंदर्वणी को सौंपने के लिए इस समय तैसिलदार कारेले परिसर में एकत्रित हैं और बाजपा हटाओ देश बचाओ के नारे इस समय जो तक्तिय आप कांग्रेस के कारेकरताओं के हाथों में लहरा रही हैं आज के इस कांग्रेस के बिरोध प्रदर्शन में हैं और इस समय कोंग्रेस का यो एक बिरोध प्रदर्शन की रैली ओ इस सवंदरवणी के तैसिदर कारेले परिसर में पहुंची या और चेज़ी मिनित के बाद अपना मेमरोनम लिखेज में तैसीदार कारे ले में तैसीदार साब को सुपने जाएंगे फिलाल आप जुड़े रहें बाहु एस विडियो जनली सची रहना के साथ बाहु एस के लिए मैं राजिंदर रहना